Welcome to study IAS. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे India के अंदर एक मीट होने वाली है kabul को लेके, और उस मीटिंग में अटेंड करेंगे Russia, Iran और सेंट्रल एशिया के काफ़ी सारे एनएसए, मतलब कि नेशनल सिक्योरिटी एजेंट्स। ओके, यहाँ पे आप लोग को बता दूं कि India की तरफ से आएंगे Ajit Doval जी। आप लोग को इनकी सक्सेस के बारे में, इनकी जो मिशन है, इनका जो प्रेजेंस ऑफ माइंड है, ये तो आप लोग को पता होगा। India के काफ़ी सारे मिशन, सर्जिकल स्ट्राइक जैसे काफ़ी बड़े-बड़े मिशन, जो कि आप कह सकते हैं India का नाम दुनिया भर में मशहूर रख रखा है, वैसे मिशन में आप कह सकते हैं हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एजेंट एडवाइजरी हैं, उन्होंने यहाँ पे आप कह सकते हैं जो प्लान था वो बताया है। ओके दोस्तों, इनका हाथ जरूर रहा है जब भी आप कह सकते हैं हमारे इंटरनेशनल लेवल पे कोई भी आप कह सकते हैं जो काम रहता है उसको करवाया जाए तो। और इनकी एक कहानी भी यहाँ पे बहुत फेमस है, जब इन्होंने यहाँ पे दाऊद को पकड़ने के लिए पूरा फुल प्रूफ प्लान बनाया था, लेकिन बीच में जो दिक्कत यहाँ देखने को मिली कि जिस तरीके से जो मुंबई पुलिस थी उसने बीच में गड़बड़ कर दी और काफ़ी सारी जो बातें हैं वो हमें देखने को मिली थी। लेकिन इनका जो माइंड है, जो इनका काम करने का तरीका है, वो बहुत बेहतर है। इनके बारे में आप लोग पढ़िए जितना ज़्यादा पढ़ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कुछ है इनके बारे में जानना। और दोस्तों तो चलो बहुत तारीफ होगी अब इनकी। अब बात करते हैं इस टॉपिक के बारे में। तो यहाँ पे एक मीट होने वाली है, बेसिकली मीट होगी जहाँ पे kabul के बारे में जो चीज़ें हैं वो डिस्कस करवाई जाएंगी। मतलब कि डिस्कस जो वहाँ पे सिचुएशन चल रही है और वहाँ पे किस तरीके से जो बाकी कंट्रीज़ हैं वो उनको मदद कर सकती हैं, या फिर जो नुकसान अगर किसी कंट्री को होने वाला है उसकी वजह से, इन सभी चीज़ों के बारे में जो बातें हैं वो डिस्कस करवाई जा रही हैं। ओके, तो ये सारी बातें हैं जिसके बारे में हम लोग आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। किस तरीके से यहाँ पे जो मीटिंग है वो देखी गई देखी गई है, Pakistan का क्या रोल है और China का क्या रोल है, इन सभी बातों को। ओके, तो दोस्तों Unacademy की तरफ से यहाँ पे जागृति अवस्थी जी की एयर टू आई है। और दोस्तों साथ ही साथ बता दूं मैं आपको कि टॉप ट्वेंटी में सेवन रैंकर, टॉप फिफ्टी में फिफ्टीन एंड ओवरऑल वन सेवेंटी ज़्यादा बच्चों ने इस एग्जाम को क्रैक करा है Unacademy के साथ मिलकर। टॉप एजुकेटर के through guidance, comprehensive test series, high quality के मटेरियल, डाउट क्लियरिंग सेशन और कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज करंट अफेयर का, ये सारे फीचर्स आपको Unacademy प्रोवाइड करवाता है। दस तारीख से नए बच्चे स्टार्ट हो रहे हैं सभी अपकमिंग ईयर्स के, जहां पे आप खुद को जाके एनरोल कर सकते हैं। India के टॉप एजुकेटर आप लोग को पढ़ाएंगे, हाई क्वालिटी आपको यहाँ पे मटेरियल मिलने वाला है। बायलिंगुअल और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में आपके ये जो कोर्सेज हैं ये होंगे, जैसा मर्जी आप वैसा अवेल कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज है फ्री में। अब यहाँ डेली स्टैटिक क्विज पंद्रह question, T twenty daily current affair पंद्रह क्वेश्चन और Unacademy Combat हर संडे को यहाँ पे सुबह ग्यारह बजे देखने को मिलेगा। इस बार सात नवंबर को यहाँ पे ज्योग्राफी, साइंस और टेक का यहाँ पे कॉम्बैट होने वाला है दोस्तों, जो कि आप कह सकते हैं हमारा जो एनरोल कोड, एनरोल जो कोड है हमारा, उसे यूज़ कर सकते हैं आप लोग STUDY IAS, और यहाँ पे इस पे एनरोल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिलेगा अगर आप लोग जो हमारा कोड है STUDY IAS उसे यूज़ करते हैं तो।
अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और देखते हैं ये जो मीटिंग है ये क्या है, किस तरीके से काम आएगी। देखिए यहाँ पे अभी कुछ दिन पहले ही Pakistan ने ये डिक्लेयर करा है, Pakistan के जो एनएसए हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी, उन्होंने ये डिक्लेयर करा है कि वो नहीं अटेंड करेंगे जो कॉन्फ्रेंस India में होने वाली है Afghanistan को लेके उस बारे में। ये कॉन्फ्रेंस होगी New Delhi के अंदर और ये बातें Pakistan के एनएसए ने बताई है फ्राइडे को। ओके, Russia, Iran और सेंट्रल एशियन की काफ़ी सारी जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने कंफर्म करा है कि वो पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन Pakistan जो है, जैसा आप सभी जानते हैं कि दिमाग है ही नहीं इसमें, तो ये पार्टिसिपेट भी नहीं कर रहा। China का अभी जो रिस्पॉन्स है उसके लिए वेट कर रहे हैं India. ओके, उन्होंने अभी रिस्पॉन्स नहीं बताया है, पर आगे क्या करता है पता नहीं, वो बाद में पता चलेगा। ये जो होस्टिंग होगी India की तरफ से होस्टिंग होगी, ये होगी Delhi regional security dialogue Afghanistan पर लेके। ओके, 10 November को ये जो है ये होने वाली है। ये जो मीटिंग होगी ये होगी जो एनएसए लेवल है हर एक आप कह सकते हैं कंट्री के उस लेवल पे होगी, मतलब कि जो बड़े ऑफिशियल्स हैं आप कह सकते हैं India के उस लेवल पे ये जो बातें हैं ये देखने को मिलेगी। India की तरफ से इसे चेयर करेंगे एनएसए Ajit Doval जी, जिनके बारे में मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा ब्रीफ बताया और ज़रूर जाके इनके बारे में आप लोग पढ़िएगा, काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग है इनके बारे में जानना। इससे पहले दो मीटिंग हुई थी इसी फॉर्मेट पे, एक हुई थी सितंबर 2018 में और एक हुई थी दिसंबर 2019 में, और थर्ड मीटिंग होनी थी India में, लेकिन इससे पहले होने वाली थी पर कोविड नाइन्टीन की वजह से वो नहीं हो पाई थी। ओके, और साथ साथ दोस्तों सोर्स की बात माने तो यहाँ पे ये जो रिस्पॉन्स रहा है India की तरफ से, जो इन्विटेशन है वो काफ़ी बढ़िया रहा है। जहाँ पे आप कह सकते हैं जितनी यहाँ पे Central Asian Countries हैं और सच जो Russia है, Iran है, इन्होंने अपना पार्टिसिपेशन कंफर्म बताया कि हाँ भाई वो पार्टिसिपेट जरूर करेंगे, वो India में ज़रूर आएंगे, पार्टिसिपेट करेंगे इस conference में, इस आप कह सकते हैं डायलॉग के अंदर। ओके, साथ ही साथ जो यहाँ पे आप कह सकते हैं पहली बार ऐसा होगा कि सारी Central Asian Countries, ना ही केवल आप कह सकते हैं आप कह सकते हैं Afghanistan के तुरंत जो नाइबर्स हैं वो, पर जो आप कह सकते हैं हमारी लगभग सारी जो Central Asian Countries हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी कुछ इस तरीके के फॉर्मेट में। काफ़ी बढ़िया रहेगा। आप कह सकते हैं ये जो रिस्पॉन्स रहेगा ये काफ़ी ज़्यादा मैनिफेस्टेशन रहेगा, इंपॉर्टेंस रहेगी। आप कह सकते हैं जिस तरीके से India का रोल रहा है अपने रीजनल एफर्ट में, प्रमोट करेगा आप कह सकते हैं अपने ही एरिया में, और प्रमोट करेगा यहाँ पे पीस और सिक्योरिटी Afghanistan के अंदर। ऐसे आप कह सकते हैं जो डायलॉग करवाए जाते हैं वो बेसिकली इसलिए करवाए जाते हैं जिस तरीके से किसी कंट्री के अंदर अगर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, आप सब जानते हैं Afghanistan की अभी क्या कंडीशन चल रही है, ओके, तो वहाँ एक प्रॉब्लम चल रही है, तो कोई कंट्री सामने से उठ के आए, खुद कदम उठाए और वो उस कंट्री की मदद करने के लिए अगर आएगी तो एक काफ़ी अच्छा मैसेज होता है पूरे ही आप कह सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पर, और India ये जो मैसेज है ये इस बार पहुँचाने वाला है। ओके, ये जो इनविटेशन है ये आप कह सकते हैं अभी बढ़वा दिया गया है क्योंकि China का तो रिस्पॉन्स अभी बाकी है और Pakistan ने तो जैसे आपको बताया कि मैंने मना कर दिया है, पर तब भी हो सकता है आगे वो हाँ कर दें, कोई उनकी जानता नहीं है वो कैसे कहते हैं क्या करते हैं, कुछ पता नहीं है। ओके, क्योंकि Pakistan के ही कुछ सोर्स जो उनकी मीडिया है उसने इस तरह की बातें बताई हैं कि Pakistan जो है वो इसे अटेंड नहीं करेगा। ओके, क्योंकि यहाँ पे जो है वो जो डिसीजन है वो काफ़ी ज़्यादा अनफॉर्चुनेट रहा है और सरप्राइजिंग भी आप कह सकते हैं रहा नहीं कुछ ऐसा। पता है हमें कि Pakistan किस तरीके का उसका नेचर रहा है, वो कभी सामने से खुद उठ के मदद करने को नहीं आता है, हमेशा आप कह सकते हैं दिक्कतें डालता रहता है। ओके, और मीडिया के कुछ ऐसे कमेंट रहे हैं कि India जो है वो अनसक्सेसफुल रहेगा इस अटेम्प्ट में कि वो कहीं से भी आप कह सकते हैं यहाँ पे जो अटेंशन है वो ले सकेगा Afghanistan के अंदर जो काम हो रहा है, आप कह सकते हैं जो आप कह सकते हैं चीज़ें जो देखने को मिल रही है उस चीज़ को लेके। ओके, हाई लेवल participation होने वाला है इस आप कह सकते हैं मीटिंग के अंदर, क्योंकि होस्ट यहाँ पे India तो करेगा ही, और साथ ही साथ दोस्तों जितने भी यहाँ पे हमारे रीजनल कंट्रीज़ हैं और जो यहाँ पे सिचुएशन है Afghanistan के अंदर वो काफ़ी आप कह सकते हैं ख़राब है। वहाँ के लोग देख सकते हैं आप लोग काफ़ी परेशान भी हैं। ओके, क्योंकि काफ़ी सारी दिक्कतें हैं, जैसे कि वहाँ पे कह रहे हैं कि फॉरेन इन्फ्लुएंस बिल्कुल हटा देंगे, लोगों वहाँ से जो पोस्टर हैं वो हटा दिया है, लोगों को बहुत परेशान करा है। और आप लोगों को पता होगा कुछ दिन पहले यहाँ पे जो फोटोज़ जो वीडियोज़ आ रही थी कि लोग हवाई जहाज़ में मतलब बैठने के लिए, एयरप्लेन्स में बैठने के लिए भाग रहे हैं वहाँ से, बस किसी तरीके से Afghanistan से निकल जाएँ, तो काफ़ी बुरी कंडीशन वहाँ पे देखी गई है। और दोस्तों इन चीज़ों को अगर हम देखें तो India जो है काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल, रोल जो है वो दिखा रहा है इस पूरे ही प्रोसेस के अंदर, वो मदद करना ज़रूर चाहता है। Pakistan के जो एनएसए हैं मोईद यूसुफ, उन्होंने ये कहा है कि वो अटेंड नहीं करेंगे इस मीटिंग को Afghanistan को लेके जो कि यहाँ पे India होस्ट कर रहा है। ओके, क्योंकि दोस्तों यह बता देता हूँ कि वो बेकार, बेकार नहीं कहेंगे, मतलब वो पहले से ही Pakistan जो है वो बे, बेकार ही वर्ड निकल रहा है उसके लिए। ओके, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो उन्होंने ये कहा है कि I will not go, a spoiler can't be a peace maker, ये बातें उन्होंने बताई है। ओके, और साथ ही साथ दोस्तों उन्होंने ये बताया कि Pakistan जो है वो इस अब मीटिंग पे कोई और सवाल जो है वो आगे नहीं बताएगा या फिर अटेंड नहीं करेगा। एंड लास्ट दोस्तों ये जो मीटिंग होगी दिल्ली पे होगी, जैसे मैंने आपको बताया नेक्स्ट वीक होने वाली है। और यहाँ पे जो बातें डिस्कस करेगी वो ऐसी होगी कि जिस तरीके से यहाँ पे Afghanistan के अंदर तालिबान का यहाँ पे आप कह सकते हैं जो डोमिनेशन देखा गया है उसके लिए एक रेड लाइन वाली बातें यहाँ पे बताई जाएंगी, क्योंकि वहाँ के लोगों के लिए जो आप कह सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं Afghanistan की ज़मीन को टेररिस्ट की ज़मीन पूरी बना दी गई है, वहाँ पे भी टेररिस्ट रह रहे हैं, उनका जो आप कह सकते हैं राइट है, जो वहाँ की विमेन है, जो वहाँ के बच्चे हैं, जो वहाँ की मैं वहाँ के जो कम लोग मतलब कह सकते हैं जो वहाँ की माइनॉरिटीज़ हैं, उनके जो यहाँ पे आप कह सकते हैं हक, हक है वो भी यहाँ पे छीन लिए गए हैं। कोई आप कह सकते हैं यहाँ पे अधिकार नहीं दिया जा रहा है। और अगर ऐसा चलता रहता है, कोई और अच्छा कदम नहीं उठाता है, तो दोस्तों कुछ ही दिन लगेंगे और आप कह सकते हैं अगर टेररिस्ट वाला कोई एक कंट्री हो गया जहाँ सिर्फ टेररिस्ट पल रहे हैं, टेररिस्ट बन रहे हैं, तो वो कितना ख़राब रहेगा पूरे ही इंटरनेशनल लेवल पर। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कोई ना कोई देश आगे आए और कदम उठाए, और इस बार भारत आगे आ रहा है और कदम उठाएगा। ओके, तो ये थी दोस्तों पूरी वीडियो। I hope कि वीडियो से आपको कुछ बातें पता लगी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.